गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं यहाँ नहा धोकर तैयार हो चुकी हूँ। चाय रख दी है बनने को, सब्ज़ी में बनाया है सीताफल। सीताफल की सब्ज़ी हस्बैंड को काफ़ी पसंद है और साथ में मैंने चाय के साथ खाने के लिए पाव ले आई थी। तो इतने में खाना बन रहा था, यहाँ थोड़ी सफ़ाई कम हो पाई क्योंकि बाइक वगैरह खड़ी रहती है और ये अभी भी सो ही रहे थे। तो जब तक ये सो रहे थे तो मैंने थोड़ा सा अपना हुलिया बाल वाल थोड़ा ठीक कर लिए और उसके अंदर फिर ये निकल गए ड्यूटी के लिए और फिर बैठ के मैंने करा नाश्ता। नाश्ता करने के बाद में मुझे थोड़ा सा फ़ोन पे काम था तो नाश्ता करने के साथ साथ थोड़ा सा मैंने फ़ोन पे किया काम। बच्चे आ गए थे दोपहर में, दोनों ने लंच बचा के लेके आया था तो उनकी पनिशमेंट में दोनों को पहले मैंने दिया लंच उनको वापस करने के लिए। फिर मैंने यहाँ पर जो सुबह सब्ज़ी बनाई थी उसके साथ मैंने ताज़ी रोटियाँ सेक दी, क्योंकि चावल इस टाइम में दिन में चावल कम बनाती हूँ और खाना भी कम करते हैं। चावल एक ही टाइम ऐसे बनता है, अभी कभी कभी तो फिर चावल रोटी जो भी था हम सब लोगों ने मिल के सब लोगों ने खा लिया, क्योंकि चावल तो अवॉइड ही कर रहे हैं। और उस खाने के अंदर फिर मैं पहुंच गई छत पे कपड़ा धोने के लिए। मशीन में कपड़े धुल रही है। वैसे मैंने कल कपड़े धुले थे, मगर इनको बारात में जाना है तो उन्होंने कहा था कि उससे पहले मेरे ट्रैक सूट और वाइट शूज़ वगैरह सब धो दे। तो दो कपड़े तो धोने थे, तो बाकी कपड़े भी मैंने सोचा लाओ धो दूँ। तो इसके लिए मैं कपड़े धो रही थी। इतने में आ गई छत पे। आज पीछे मंदिर में कोई माइक तो नहीं बज रहा था तो काफ़ी शांति थी, मगर बगल में हो रहा है घर में काम तो उसका शोर बहुत ज़्यादा हो रहा है। और यहाँ पर तोरी की जो बेल है अब सूखने की कंडीशन पे आ रही है, मगर ये कुछ तोरियाँ हैं जो काफ़ी मोटी हो रही हैं, क्योंकि इनके बीज मम्मी कह रही है इनके बीज बड़े होने दे, क्योंकि अभी बीज अगली बार हम दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। इतने में ही यहाँ पर मैं थोड़ा सा राउंड ही लगा रही थी और बच्चे भी मुझे दो बार नीचे से आवाज़ आ चुकी बच्चों की। तो फिर मैंने मुझे लगा बच्चे आने वाले ही, इतने में पता चला उन्हें नीचे जगह खेलने के लिए कम पड़ रही थी, तो वो बोल रहे थे मम्मी हम भी ऊपर आ जाएं। तो मैंने आवाज़ तो मार दी थी, यहाँ मैं नीचे आ गई थी अपने कपड़े ड्रायर में से सुखाने के लिए। यहाँ कपड़े सूख चुके थे, साथ में ही ये आ गए पीछे, क्योंकि ये कहाँ मानने वाले थे। यहाँ आके इन्हें खेलना कूदना उधम करना था। इनका ट्रैक सूट धो के डाल दिया क्योंकि इस रास्ते में ये यही पहनेंगे। उसके बाद में वहाँ पर जब बारात काफ़ी तीन सौ किलोमीटर दूर जानी है तो उसके बाद में ये कुछ और वेयर करेंगे। और यहाँ बच्चे ढुल्लो को मैंने थोड़ा डांटा क्योंकि ढुल्लो लाइन खींच रही थी, लाइन ड्रॉ कर रही थी, दोनों की पाली बना रही थी। तो फिर उसे थोड़ा सा डांटा कि अपने कपड़े क्यों गंदे कर रहे हो, दूसरा लाइन क्यों खींच रहे हो, क्योंकि छत में तो मिट्टी हो जाती है, धूल मिट्टी इतनी उड़ती है। एक दूसरे को धक्का मारते हुए ये खेल चालू कर रहे थे। तो मैंने बोला था कि आपस में आराम से खेलना, मगर इन दोनों की आदत वही है ना कि खेलते हुए लड़ना। तो बस ये अपनी लड़ाई जारी रखे। इनके खेल फुटबॉल की जगह मारम फुटबॉल होगी। एक दूसरे को फुटबॉल मारते हुए कौन किसको बारी टच करता है। ढुल्लो तो अपने आप को बचाने के चक्कर में विराज से लगातार पिटी रही थी, मगर वो भी कम नहीं है, उसको भी ये थोड़ा सा शरारत करने में मज़ा आता है। और नंगे पैर थी, चप्पल बोलने के बाद भी कि कई बार चप्पल पहन ले तो चप्पल साइड में खोल के डाल रखा है, क्योंकि उनके पैरों में चप्पल पहन के उनको काफ़ी दिक्कत होती है। और दोनों खेलते खेलते अचानक से विराज ने बहुत ही तेज़ ढुल्लो के कान पे बॉल मार दी, जिसके बाद थोड़ी सी मैं दोनों को डांटा और दोनों शांति से फिर से शरारत करने लगे। यहाँ नीचे लेके आई तो विराज ढुल्लो को बोल दी पढ़ने के लिए। ढुल्लो पढ़ने की जगह मेरे सामानों से खेल रही थी तो फिर मैंने उसे मना किया, डांटा कि इसे रख दो तो फिर वो भाग के बाहर कमरे में चली गई।
झुल्लो खेलने की चीज़ नहीं दो उसको।
और शाम को मैंने बनाई चाय और मैंने ढुल्लो को आज नीचे बैठ के चाय पीने को दे दी क्योंकि कल उसने बेड पे चाय गिरा दी थी। तो थोड़ा सा नाराज़ के से ज़्यादा खुश थी और उसे लग रही थी गर्मी क्योंकि बाहर से खेल के आई थी तो अपने कपड़ों को ऊपर करके बैठ के नाश्ता नाश्ता कर रही थी। सुबह जो बंद लाई थी उसके लिए मैंने एक बचा दी थी कि एक वो नाश्ता कर लेगी। तो उसको ये काफ़ी पसंद आया और उसने टेस्ट लेके खाया। मुझसे पूछ रही थी, मम्मी, इसका नाम क्या है, नाम क्या है? और इधर विराज अपना खेल चालू रख, उसे बस गाड़ियों का शौक है तो वही पागलों की तरह गाड़ी खेल रहा था। इसके लिए मैं फिर मैंने बनाया थोड़ा सा नाश्ता। नाश्ते में मैंने बना दिया मैक्रोनी, क्योंकि कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। शाम को छः सात बज रहे थे, इस टाइम क्या बना के रख दो, खाना बनाने में टाइम था। इधर बच्चे पूजा कर रहे थे तो मैंने सोच जब तक वहाँ मैक्रोनी उबल के तैयार हो चुकी थी तो फिर मैंने फटाफट टमाटर को मैंने बारीक कद्दूकस कर लिया था, क्योंकि विराज को टमाटर दिखते हैं तो वो खाने में कम पसंद करता है। और मिर्च उर्च तो वैसी मिर्च अवॉइड ही कर दिया था, क्योंकि उससे पसंद ही कम है। तो बस इनको डाल के मैंने ज़्यादा कुछ सामान नहीं डाला, हल्का फुल्का डाल के ही मसाले काफ़ी लाइट रखे थे। इसको मिक्स करके बढ़िया से दो मिनट सौते करके मैंने इसको बना के तैयार कर लिया। यहाँ पर विराज को भी मैंने बुला लिया था और ठंडा होने के लिए रख दिया। विराज आके नाश्ता करने से पहले तो पानी पीने लगा। फिर यहाँ पर ढुल्लो नखड़े दिखा के भाग गई। शाम को मैंने बनाई उड़द चने की दाल, क्योंकि हस्बैंड तो खाए थे नहीं, हम ही खाए थे। और फिर इसके अंदर बैगन भाजा और चावल बना के हम मैंने आप रात का डिनर कंप्लीट किया और बच्चों को खाना पीना खिला के आज के ब्लॉग में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग।